जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। मैं कमलेश आपके अपने चैनल interiorfurniturework में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आठ बाई चार plywood के सीट के ऊपर Laminate paste करने वाले हैं। इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि Laminate किस तरह से पेस्ट करें कि बबल्स ना आए, और फेविकोल किस तरह से लगाना है, कितना क्वांटिटी फेविकोल का रखना है और सीट को किस तरह से प्रेस करना है। सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को पर ऊपर लास्ट तक देखिए, आपको हर चीज़ मालूम चल जाएगा किस तरह से सीट प्रेस करना चाहिए। तो सबसे पहले हमको सीट को दोस्तों पहले सबसे साफ़ कर लेना चाहिए। साफ़ करने के बाद ही फेविकोल सीट पे डालना चाहिए, क्योंकि अगर कचरा सीट पे रहेगा तो फेविकोल के अंदर जाएगा, फेविकोल में अगर कचरा रहेगा तो सीट में बबल्स आने का चांसेस ज़्यादा रहता है। तो उसके बाद आप फेविकोल को डाल के कुछ इस तरह से आपको फेविकोल लगाना चाहिए। फेविकोल को ज़्यादा नहीं लगाना चाहिए, मतलब सामान्य मात्रा में लगाना चाहिए। और फेविकोल को लगाने के लिए कंघी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। हमारा जो कंघी है दोस्तों वो फेविकोल कंपनी से डब्बे के अंदर आया था, और अगर आपके पास कंघी नहीं है तो आप Laminate को कट करके भी आप हाथ से बना सकते हैं। आपके पास अगर पॉइंट एट Laminate है, चाहे वन एम एम का Laminate है, तो आपके अपने हिसाब से कट करके और एक सबलेट की मदद से कंघी बना सकते हैं। आप देखेंगे तो हमारा जो फेविकोल है वो कुछ रेसे रेसे लाइन में है, तो रेसा रहने से दोस्तों ये जो अपना Laminate है वो बराबर पकड़ में आता है, तो बबल्स आने का चांसेस थोड़ा कम रहता है। तो इसी तरह से आपको भी लगाना चाहिए फेविकोल को, और ज़्यादातर आपको लंबे में ही मतलब लगाना चाहिए। तो आप देखेंगे तो हमारा जो फेविकोल है वो लंबे में कुछ इस तरह से लग रहा है। और कंघी का भी आप रेसा देख ही पा रहे होंगे कि हमारा कंघी का जो रेसा है आपको दिख रहा होगा शायद कैमरे में। दोस्तों हमारा जो ये सीट है वो अठारह एम एम का है, और हम ये इस सीट को दोनों तरफ Laminate paste करेंगे। दोस्तों दोनों तरफ Laminate paste करने से अपने को ये फ़ायदा होता है, जो हमारा सीट रहता है वो बैंड नहीं होता है, सीधा रहता है। लेकिन दोस्तों जो हमारा बीच का सपोर्ट रहता है वो उसी में खाली दोनों तरफ Laminate paste वाला काम आता है। अगर हम वार्डरोब को बनाते हैं, चाहे कोई भी बॉक्स बनाते हैं, अगर साइड का पार्टिया जो रहता है तो अगर बाहर वाला Laminate लगाना रहता है तो कैसा भी एक ही तरफ प्रेस कर, पेस्ट करना रहता है, और जो सेंटर में आता है उसको दोनों तरफ पेस्ट करना रहता है। दोस्तों आपको जब भी मतलब इस तरह से सीट पेस्ट करना रहता है तो आपको पहले दो एक साइड वाला पेस्ट करना चाहिए, और जब लास्ट आ जाए तो दोनों तरफ वाला पेस्ट करना चाहिए, क्योंकि एक तरफ वाला पेस्ट करके नीचे रख देंगे तो उसके ऊपर दोनों तरफ पेस्ट करके रख देंगे तो क्या थोड़ा उसको दबाव रहेगा तो कम बैंड होने का चांसेस रहेगा। तो आप देखेंगे तो हमारा फेविकोल जो है सीट के ऊपर लग चुका है। अब हम जो एक्स्ट्रा फेविकोल है वो निकाल लेंगे, इसके ऊपर से वापस डब्बे में डाल देंगे। दोस्तों हमारा जो फेविकोल है वो पूरी तरह से लग चुका है सामान्य मात्रा में। आपको भी कुछ इसी तरह से फेविकोल को लगा लेना है। आपको फेविकोल ज़्यादा कम नहीं, इसी तरह से बराबर मात्रा में लगाना चाहिए ताकि बबल्स न आए। और इसके बाद हमारा जो Laminate का सीट है वो हम निकाल लेंगे। तो हमारा Laminate का सीट दोस्तों पॉइंट एट एम एम है और इसका कलर हमारा पॉइंट हाफ वाइट का कलर है।
दोस्तों हमारा जो सीट है पॉइंट एट एम एम है, आप अगर चाहें तो वन एम एम का Laminate भी ले सकते हैं, लेकिन अंदर के side point eight M M best रहता है। आप चाहें तो अगर रिक्वायरमेंट है तो वन एम एम का भी लगा सकते हैं। सीट को पहले दोस्तों सबसे पहले एक सिरे को रखना चाहिए और उसको बराबर जगह पे सेट कर लेना चाहिए और सीट को मतलब थोड़ा ही आराम से देख के उठाना चाहिए, नहीं तो टूटने का फटने का डर रहता है, क्योंकि point eight M M sheet थोड़ा पतला होता है। तो आपको एक तरफ आराम से बराबर पकड़ के और एक तरफ रख के आराम आराम से कुछ इस तरह से घसते हुए जाना है, ताकि बीच का जो एयर रहे वो आसानी से निकल जाए। और एक ही बार रखने से एयर क्या होता है, अंदर अटक जाता है तो नहीं निकलता है, तो बाद में वही फूलने का चांस रहता है। दोस्तों इस वीडियो में मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि इसको प्रेस करने के बाद किस तरह से रखना चाहिए, किस तरह से स्टोर करना चाहिए, ताकि हमारा जो सीट है वो बबल्स ना आए। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, हम शाम को पेस्ट करके जाते हैं, सुबह आते हैं काम करने के लिए, तो हमारा सीट में बबल्स आ जाता है। तो अब मैं जो ट्रिक बताऊंगा उस ट्रिक से करेंगे तो मैं उम्मीद है हमको कि मतलब बबल्स नहीं आएगा। तो हम पहले क्या करेंगे, अपनी सीट को थोड़ा हाथ फिरा लेंगे और थोड़ा घिस लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, प्लाई के मदद से इसके ऊपर जितना भी अंदर एयर है वो इस तरह से निकाल लेंगे। दोस्तों इस प्लाई से आपको एक सिरे पे रखना है और एक सिरे पे घसते हुए दूसरे सिरे की तरफ लेके जाना है। इससे क्या होगा दोस्तों, अपना जो अंदर जो एयर फंसा रहेगा वो कंपलसरी निकल जाएगा। इसी तरह से दोस्तों आप मान लीजिए साइड शुरू करते हैं तो सीट कैसा भी फुल फुल सीट प्रेस करना रहता है, तो इसी ट्रिक से इसी आइडिया से आप प्रेस करेंगे तो आपको बेनिफिट अच्छा मिलेगा, आपको बबल्स आने के चांसेस कम रहेंगे। तो हम दोस्तों इसको घिस लेंगे। अगर आपको बैक पैनल भी लगाना रहता है, जैसे मान लीजिए नाइन एम एम का बैक पैनल, चाहे बारह एम एम का, चाहे सिक्स एम एम का बैक पैनल रहे, तो इसी मेथड से आप उसको भी पेस्ट कर सकते हैं। बस आपको फेविकोल का क्वांटिटी मतलब सामान रखना चाहिए, ना कि ज़्यादा कम नहीं रखना चाहिए। अगर आपको दोनों सीट में फेविकोल लगाना रहता है तो आप वो हिसाब से मतलब दोनों में बराबर बराबर मात्रा में आप लगा लीजिए, उसमें भी ज़्यादा मत लगाइए। दोस्तों हमारा जो ये सीट है हम बरसात के मौसम में पेस्ट करने, इसीलिए हम फेविकोल को सामान्य मात्रा में लगाए हैं। और हमारा जो फेविकोल है वो मरीन कंपनी का है। मरीन कंपनी का फेविकोल दोस्तों थोड़ा सूखता जल्दी है, Laminate पेस्ट करने के लिए थोड़ा अच्छा रहता है। अब हम दोस्तों हमारा जो सीट है एक तरफ का पेस्ट हो चुका है, अब हम सीट को पलट लेंगे। और पलटना दोस्तों, पलटने के बाद हम इसको दूसरे तरफ का भी सीट पेस्ट कर लेंगे। तो सीट पलटने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको साफ़ सफाई, मैं पहले भी बोला साफ़ सफाई बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कचरा अंदर रह जाएगा तो सीट में बबल्स आने के चांसेस हंड्रेड परसेंट हो जाता है। तो साफ़ सफाई आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। अगर आपको थोड़ा मतलब एक्स्ट्रा कुछ ऊपर नीचे plywood है तो आपको ग्राइंडर की मदद से पेपर भी लगा लेना चाहिए। अगर पेपर लगा लेते हैं तो अगर सीट हमारा जो लेवल हो जाएगा तो हमारा जो सीट है उसमें बबल्स नहीं आएंगे। तो आपको इन सब बातों का ज़रूर ध्यान देना चाहिए। और हमारा फेविकोल भी कुछ इस तरह से अब नीचे लगा लेंगे इसके, इसे उसी तरह से जिस तरह से हमने उसमें भी लगाया था। दोस्तों हम जब Laminate पेस्ट करके रखेंगे तो हम इसमें एब्रो टेप नहीं लगाएंगे। मैं आपको भी बताऊंगा किस तरह से रखना चाहिए ताकि मतलब बबल्स नहीं। आप देखेंगे तो हमारा कंघी कुछ इस तरह से है। आपको भी कंघी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, मैं बार बार कह रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि कंघी ही सबसे मेन जरिया है जो Laminate में बबल्स आने से बचाता है कुछ हद तक। कुछ हद तक क्या मतलब बहुत हद तक, क्योंकि कंघी से Laminate पेस्ट करने से बहुत सारे बबल्स आने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं। तो आप देखेंगे तो हमारा इस तरफ का फेविकोल लग चुका है। अब हम इसके ऊपर भी हमारा जो सीट है वो लगा लेंगे और इसको भी हम पहले एक सिरे को नीचे रखेंगे, उसके बाद दूसरे सिरे को दूसरे तरफ घिसते हुए लेके धीरे धीरे जाएंगे। दोस्तों Laminate pasting में साफ़ सफाई का विशेष ध्यान ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि साफ़ सफाई रखेंगे तो हमारा जो Laminate है वो अच्छे तरीके से चिपकेगा। अगर बीच में कचरा नहीं आएगा तो ज़ीरो परसेंट चांस हो जाता है कि बबल्स ना आए। क्योंकि आप देखेंगे कभी-कभी क्या होता है कि हमारा जो बबल्स आया, आया हुआ रहता है तो उसके नीचे आ, कुछ ना कुछ कचरा रहता है तो हमको प्रॉब्लम आने लगता है। तो उसके हिसाब से आपको मतलब ये बात का हमेशा ध्यान देना चाहिए, साफ़ सफाई बराबर रखना चाहिए। और जो Laminate मतलब लगने के बाद आपको मतलब इसको घिसना तो कंपलसरी है, क्योंकि घिसने से जो एयर रहता है वो निकल जाता है। तो हम भी मतलब घिस लेंगे तो आपको इसी तरीके से मतलब जिस तरीके से हम घिस रहे हैं उसी तरह से आपको भी घिसना चाहिए। दोस्तों plywood से घिसने से आपको मान लीजिए लंबा plywood है, आप रखेंगे कुछ इस तरह से, देखिए हमारा एयर है पूरा बाहर निकल जा रहा है। तो आप इसी तरह से अगर घिस लेते हैं तो जो एयर है दोस्तों निकल जाएगा। दोस्तों full seat laminate paste करने से हमारा काम ज़्यादा काफ़ी तरह आसान हो जाता है, क्योंकि हम छोटे छोटे टुकड़े चिपकाते हैं तो हमको टाइम ज़्यादा लगता है। तो हम अगर फुल सीट चिपका लेते हैं तो मान लीजिए केवल कटिंग रह कटिंग करना रहता है, लेकिन कटिंग में भी आपको नया ब्लेड का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि नया ब्लेड से अपना जो फिनिशिंग है वो बराबर आता है। तो आप देखेंगे हमारा Laminate भी इस तरफ का प्रेस हो गया है। अब हम कुछ इस तरह से इसको स्टोर करेंगे। आप देखेंगे उसके नीचे भी हमने बहुत सारे Laminate को पेस्ट किया हुआ है सीट को। अब हम इसके रखने के बाद भी दोस्तों आपको घिसना ज़रूर चाहिए। मान लीजिए हम रख दिए, अब जब plywood का सीट उठाते हैं तो एक तरफ इस तरफ पकड़ते हैं, एक तरफ इस तरफ पकड़ते हैं, तो बीच में एयर आ जाता है। तो उस एयर को निकालने के लिए दोस्तों कुछ इस तरह से आपको भी घिसना चाहिए। दोस्तों जब हम पूरा सीट पेस्ट कर लेंगे तो जो हमारा लास्ट वाला सीट रहेगा उसको हम एब्रो टेप लगा देंगे और एब्रो टेप लगा के इसके ऊपर रख देंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा बचा हुआ सीट रहेगा इसके ऊपर रख के हम इसको दबा देंगे। तो दबा रहेगा हमारा, तो इसके ऊपर मतलब बबल्स आने का चांस नहीं रहेगा। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को दबा के बेल आल पे क्लिक कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।